Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रिगार्डिंग cardano ADA, एक ऐसा crypto जिसके बारे में हमने प्रीवियसली काफी बार बात करी है, एंड एक ऐसा crypto जिसपे हम लोगों को भरोसा है कि लॉन्ग टर्म में एक अच्छा खासा प्रॉफिट cardano ADA हम लोगों को दे सकता है। क्या सारी चीजें चल रही है करंटली cardano ADA में एंड क्यों यहाँ पे प्राइस इंक्रीज हो रहा है, इसके बारे में भी आपसे डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। cardano ADA जब लॉन्च हुआ था हम लोगों ने वहां पे cardano ADA को परचेज करा था एंड हमने एक अच्छे खासे प्राइस पॉइंट में cardano ADA सेल करा था। हम लोगों ने सेकंड एंट्री बनाई इन cardano ADA जो काफी कम प्राइस थी from its all time high and recently हम लोगों ने यहाँ पे उसकी परचेजिंग पूरी करी। cardano ADA में कुछ ऐसी चीजें हो रही हैं आज के टाइम में जिसकी वजह से इसका प्राइस मूवमेंट जो है वो पॉजिटिव नजर आ रहा है। क्या सारी चीजें हो रही हैं एक एक करके बात करते हैं। चलते हैं एक बार कॉइनजेको ऐप में मार्केट का हाल देख लेते हैं, देख लेते हैं cardano ADA कैसा परफॉर्म करता आ रहा है एंड क्या रीजंस हैं फॉर दी प्राइस जंप जो हमें ऑफ लेटली देखने को मिले हैं cardano ADA. तो साइड में आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइनजेको ऐप। करंटली जो ग्लोबल मार्केट है that is up 0.3%, BTC की बात करें डाउन है 0.3%, ईथ is up 0.4%। At number 7 is Cardano ADA, currently up 1.9% in the last 24 hours. And यही डेटा अगर हम चेंज करते हैं from last 24 hours to last 7 days तो आप यहाँ पे साइड में चेंज देख सकते हो। Cardano ADA has increased 16.8%। अब यहाँ पे अगर cardano ADA का चार्ट देखें तो यहाँ पे काफी चीजें हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। सबसे पहले बात करें लास्ट 3 मंथ्स में cardano में क्या हुआ है। एक्चुअली कोई मूवमेंट यहाँ पे प्राइस मूवमेंट ज्यादा कुछ खास हमें नजर नहीं आई। हमेशा हम लोग बात करते थे जब भी किसी और altcoin की, हम लोग हमेशा मेंशन करते थे रिगार्डिंग cardano ADA प्राइस, कैसे उसका प्राइस जो है 40 सेंट्स में आके वापस एक पुल बैक करता है एंड वही चीजें हमें यहाँ पे साइड में ग्राफ में नजर आ रही है। दो बार एटलीस्ट यहाँ पे cardano ADA ने ट्राई करा ब्रेक करना ये प्राइस पॉइंट जहां पे cardano ADA बहुत टाइम से स्टक था 40 सेंट्स का, वहां से वो दो बार नीचे आया। But currently Cardano ADA is sitting at 45 cents, currently 1.9% up in the last 24 hours. Market cap ranking की बात करें तो नंबर 7 पोजीशन में cardano ADA चल रहा है। आज के टाइम की बात करें तो काफी वेल जो है वो एंटर कर चुके हैं cardano ADA में। काफी रिटेल इन्वेस्टर जिन्होंने प्रीवियसली परचेज करा cardano ADA को वो काफी ज्यादा खुश हैं रिसेंटली जहां पे एक प्राइस सर्ज देखने को मिला। बट बात करें from its all time high, वहां से डाउन चल रहा है 85.4%। All time high of Cardano ADA was three dollar and nine cents. यहाँ पे अगर हम बात करें एक्सचेंजेस की तो मोस्ट ऑफ द एक्सचेंजेस में cardano ADA ऑलरेडी अवेलेबल है। इन्फो सेक्शन में जाते हैं तो करंटली अगर हम चलें इनके होम पेज में तो यहाँ पे cardano के बारे में काफी चीजें बता रखी है जो करंटली यहाँ पे चीजें हो रही हैं।
Making the world work better for all. अब cardano के बारे में दो तीन चीजें हम लोगों को यहाँ पे पहले से पता थी। सबसे पहली चीज, cardano ADA जो बनाया गया है फ्रॉम charles hoskinson, जो उसके डेवलपर है, वो काफी ज्यादा यहाँ पे एएमए सेशंस करते हैं। अपने एएमए सेशंस में वो कभी भी ये मिस आउट नहीं करते बोलना कि they are working in Africa. Africa एक ऐसी जगह जहां पे cardano ADA काफी टाइम से काम कर रहा है and they are not shifting their focus from Africa. वहां पे वो लोग काम कर रहे हैं, बट उसी के साथ काफी और चीजें जो है cardano ADA में करंटली देखने को मिली है। Cardano ADA का जैसे हम सब लोग जानते हैं कि काफी ये लोग समिट करते हैं। करंटली आप ऊपर भी देख सकते हो cardano समिट 2023 जो कि हो रहा है in the month of November, वो आप अटेंड कर सकते हो वर्चुअली ही सही, बट यस अटेंड करना बहुत ज्यादा जरूरी है, जहां पे हम अपडेटेड रहना चाह रहे हैं about any of the crypto जो हमने अपनी इन्वेस्टमेंट में रख रखा है। Now coming back to the price of Cardano ADA, Cardano ADA का प्राइस क्यों सर्ज हो रहा है, क्या सारी चीजें चल रही हैं cardano में जो हम लोगों को यहाँ पे मॉनिटर करनी चाहिए, एंड क्या प्राइस जो है वापस डंप हो सकता है, अगर जो प्राइस इंक्रीज हो रहा है वो कहां तक जा सकता है। ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो सारे इन्वेस्टर जो cardano में इन्वेस्टेड हैं वो पूछना चाह रहे हैं आज के टाइम में। हम अपनी बात करें before going to the price prediction, before coming to the point कि क्यों यहाँ पे प्राइस सर्ज देखने को मिल रहा है, अगर हम अपनी बात करें तो cardano हम यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए होल्ड करके बैठे हुए हैं। The reasons are simple because we trust Cardano. आप लोगों अपनी रिसर्च करे बिना किसी भी crypto, किसी भी टोकन में इन्वेस्ट ना करें, ये हम आपसे हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं। हमारी जो वीडियो है वो आपकी एक पार्ट ऑफ रिसर्च हो सकती है, बट वो कंप्लीट रिसर्च आपकी नहीं होगी। आप अपनी रिसर्च करें तभी आप लोग डिसाइड करें क्या आप लोगों ने cardano यहाँ पे परचेज करने हैं कि नहीं करने। फिलहाल बात करें अगर प्राइस पॉइंट की, 45 सेंट्स का cardano का प्राइस चल रहा है। काफी लोग यहाँ पे एनालिस्ट जो हैं वो यहाँ पे प्रेडिक्ट करते हैं कि एटलीस्ट हमें एक 40% और जंप हमें देखने को मिल सकता है इन दी प्राइस ऑफ cardano. तो आप साइड में देख सकते हो ये आर्टिकल जहां पे बताया है Cardano ADA whales on radical move as network activity heats up. And यहाँ पे जो प्राइस ये बता रहे हैं cardano का पहुंचने का, दैट इज अबाउट 60 सेंट्स। तो साइड में आप ये पढ़ सकते हो, as reported Ali stated that Cardano is poised to confirm a head and shoulder pattern, potentially igniting a 44% breakout that could propel Cardano ADA to 60 cents. 60 cents का टारगेट ये लोग रीच कर सकते हैं। बट अगर हम लोग अपनी बात करें, हम लोगों के टारगेट्स फॉर cardano ADA से काफी ज्यादा है। हम लोग cardano ADA को देखते हैं again coming back to the top 3 position. Cardano ADA ने वो प्रीवियसली भी करा है। टॉप 3 में cardano किसी टाइम में ट्रेड होता था जब ये अपने ऑल टाइम हाई में था। क्या cardano ADA वापस जा सकता है to its all time high? ये एक क्वेश्चन है जो काफी लोग यहाँ पे पूछते हैं। Cardano ADA के अगर यहाँ पे सपोर्टर्स हैं तो उसके हीटर्स भी काफी हैं। हीटर्स ऑलवेज से कि cardano ADA सब कुछ करता तो है, बट बहुत डिलेड यहाँ पे प्रोग्रेस रहती है, जिसमें कोई भी शक नहीं है। We also agree, being an investor of Cardano ADA, we agree to the point कि cardano ADA जो भी चीजें करता है वो थोड़ी डिलेड प्रोग्रेस रहती है, बट जब भी वो करता है it is a picture perfect move. वही चीज cardano ADA को कहीं ना कहीं अलग बनाती है फ्रॉम डिफरेंट क्रिप्टोज।
जब भी हम क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करें, हम लोग यहाँ पे डाइवर्सिफाई करने की सोचते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट। जितना हम डाइवर्सिफाई करें उतना बेटर है हमारे इन्वेस्टमेंट के लिए, उतना बेटर है हमारे पोर्टफोलियो के। Cardano ADA can be a part of your portfolio but it can not be your portfolio. ये चीज आप लोग हमेशा याद रखिए, चाहे फिर वो इथीरियम हो, चाहे फिर वो शिबा हो, चाहे फिर वो एक्सआरपी हो, कोई भी altcoin आपके पास हो, that can not be your portfolio. यहाँ पे हमेशा डाइवर्सिफाई करना चाहिए। बट cardano ADA की इसके अलावा एक मेजर न्यूज जो है करेंटली सामने आ रही है, जहां पे हम लोग बात करते हैं एआई की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको सब लोग जानते हैं, सब लोग मानते हैं यहाँ पे कि एआई का एक फ्यूचर है एंड फ्यूचर में एआई क्रिप्टोस काफी अच्छा रिटर्न हम लोगों को दे सकते हैं। So what Cardano has done, they have started working on AI and ये नेक्स्ट आर्टिकल आपको उसी के बारे में बताएगा। Is artificial intelligence the next frontier for this crypto? यहाँ पे हम लोग बात करते हैं सबसे पहले सिंगुलैरिटी नेट की। सिंगुलैरिटी नेट जिसके बारे में हम सब लोग जानते हैं, AGIX, जब भी हम यहाँ पे बात करते हैं एआई क्रिप्टोज की, सिंगुलैरिटी नेट या AGIX is one of the token जो हम सब लोग यहाँ पे परचेज करके बैठे हुए हैं। Singularity Net, the hottest AI crypto token of 2023, started migrating over to Cardano blockchain in mid-2021. Cardano has launched a new blockchain initiative focusing on AI. खाली एआई को फोकस करते हुए वहां पे वो एक नया ब्लॉकचेन बना रहे हैं, such as Hypercycle, a new side chain customized for AI projects. Cardano के साथ हमेशा ये चीज रही है कि वो साइड चेन बनाता है, यहाँ पे वो काम कर रहे हैं on AI. The best case scenario, Cardano could become the go-to blockchain for AI, much as Ethereum blockchain became the go-to blockchain for NFTs and decentralized finance. अब ये चीज आगे जाके पता चलेगी कितने एआई टोकन्स हैं वो शिफ्ट होते हैं in Cardano blockchain. Currently Singularity Net की यहाँ पे न्यूज निकल के सामने आ रही है, जिसके बारे में ज्यादा हाइप कार्डानो की तरफ से क्रिएट नहीं हुई है। आज के टाइम में जहां पे हम कार्डानो को देखते हैं, the price point looks lucrative, the price point is good. यहाँ पे अगर हम लोग सोचें कि एंटर करें हम कार्डानो में, कार्डानो काफी टाइम से हम लोगों को एक चांस दे रहा था when it was below 40 cents. 40 cents का एक ऐसा लेवल था जैसे कि हमने आपको इनिशियली दिखाया, जो कि ब्रेक करने में बहुत दिक्कत, बहुत परेशानी आई कार्डानो को to break that level. And उसके बाद जब आज के टाइम में उसने वो ब्रेक कर दिया है, many people have shifted their focus back to Cardano, क्योंकि कार्डानो एक ऐसा crypto है जिसके बारे में सबको पता तो है, बट they are confuse कि वो परचेज करें कि नहीं परचेज करें। जैसे कि हमने प्रीवियसली बताया, कार्डानो के अगर सपोर्टर्स हैं तो उसके हेटर्स भी काफी हैं। हमेशा एक फाइट रहती है बिटवीन कार्डानो एंड एक्सआरपी, जो कि यहाँ पे स्टार्ट हुई थी charles hoskinson के थ्रू। बट यहाँ पे अगर बात करें एक्सआरपी का जो लॉसूट चल रहा है, जो रिपल का लॉसूट चल रहा है, इनफैक्ट अगर रिपल वो केस जीत जाता है, it can be a motivation factor, it can be a boost for Cardano as well, क्योंकि यहाँ पे भी बहुत क्लियरली बोला गया है कि Cardano can be a security. अब यहाँ पे जो ये पूरा का पूरा सिनारियो बनता है वो डिपेंड करता है कि रिपल का लॉसूट कब ओवर होता है एंड उसके साथ साथ cardano ADA और कितनी प्रोग्रेस करता है in terms of AI. AI की जो साइड चेन वो बना रहा है उसमें कितने यहाँ पे टोकन्स, कितने सारे प्रोजेक्ट जो हैं वो शिफ्ट होते हैं। कार्डानो का इकोसिस्टम वैसे ही बहुत बड़ा है, बहुत वास्ट इकोसिस्टम है, जिसके बारे में हमने डिटेल में अलग से वीडियो बनाई थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वो वीडियो भी आप चेकआउट कर सकते हो।
फिलहाल हम यही बोलेंगे कि हमारा जो प्राइस प्रेडिक्शन है of Cardano ADA that is a long term project. Cardano ADA is one of the crypto जो हम यहाँ पे रखते हैं फॉर ए लॉन्गर टर्म, जो हम शायद सेल आउट नहीं करेंगे इन 2025। अगर करा तो हम उस टाइम में सेल आउट करेंगे जब ये वहां पे पीक में जाता है and we are again going to buy it, क्योंकि cardano ADA पे अगर हम लोगों को भरोसा है तो यहाँ पे अगर हम लॉन्ग टर्म तक होल्ड करते हैं कार्डानो को, that is very good for us. तो उसी के साथ साथ कार्डानो को आप स्टेक करके रख सकते हो, काफी अच्छे यहाँ पे स्टेकिंग ऑप्शंस भी आते हैं। cardano ADA के खुद के वॉलेट में अगर आप रखते हो तो वहां पे बहुत ईजी हो जाता है स्टेक करना। साथ ही साथ अगर आप कोल्ड वॉलेट में रखते हो तो उसके थ्रू भी आप यहाँ पे स्टेक करके रख सकते हो कार्डानो को। But with that said, Cardano की जब हम प्राइस की बात करते हैं तो हम खाली ऑल टाइम हाई नहीं देखते, हम लोग देखते हैं उससे काफी बिगर प्राइस, एंड वहां तक पहुंचने में कार्डानो को टाइम जरूर लग सकता है एंड उसी का हम लोग यहाँ पे वेट कर रहे हैं, holding the Cardano in our wallet and उसको स्टेक करके हम लोग यहाँ पे वेट कर रहे हैं। आप लोगों के क्या थॉट्स हैं? क्या आपको लगता है कि कार्डानो के ब्लॉकचेन में काफी एआई क्रिप्टोस, एआई प्रोजेक्ट जो है वो शिफ्ट होंगे कि नहीं होंगे? व्हाट आर योर थॉट्स? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.